भारत रूस के बीच S-400 डील के बाद अमेरिका की ओर से भारत पर प्रतिबंद लगाये जाने की संभावना जटाई जा रही है वहीं प्रतिबंदों को लेकर अमेरिकी राष्टपती डॉनल्ड ट्रम्प का बयान भी आ चुका है कि भारत को जल्दी ही रूस के साथ डील करने का पता लग जाएगा इस बयान के बाद क्यास लगाये जा रहे है कि अमेरिका भारत पर आर्थिक प्रतिबंद लगा सकता है लेकिन इसी बीच इस परिशानी से निकलने के लिए भारत और रूस ने मिलकर एक रास्ता निकाला है अब अगर अमेरिका भारत पर आर्थिक प्रतिबंद लगाता है तो भारत और रूस एक दूसरे के साथ अपनी मुत्रा में कारूबार करेंगे जिससे दोनों देशों को डॉलर की कम आवशक्ता पड़ेगे साथ ही अगर दोनों देशों के बीच का वैपार डॉलर में नहीं होगा तो अमेरिका पर निर्भरता भी काफी हद तक कम हो जाएगी और साथ ही वैपार पर भी प्रतिबंध का ज्यादा असर नहीं पड़ेगा अगर अमेरिका की ओर से प्रतिबंध लगाया जाता है तो दोनों देशों के एक दूसरे के भुकतान के लिए डॉलर नहीं देने पड़ेंगे वही अगर रूस भारत को पेमिंट करेगा तो अपनी मुद्रा में करेगा जबकि अगर भारत रूस को पेमिंट करता है तो रुपए में करेगा जिससे अमेरिका को करारा जवाब मिलेगा हला की यह देखना होगा कि भारत और रूस का ये प्लैन कितना सफल होता है अगर ये सफल होता है तो कहा जा रहा है कि अमेर्की प्रतिवन्दों को भारत पर अधिक असर नहीं पड़ेगा बता दे कि रूस भारत का सबसे करीबी वह मददगार देश है जो दिती विश्युद्ध के बाद से लगतार भरक के साथ साथ कंधे से कंधा मिला कर खड़ा रहा है बिर रिपोर्ट भारत तक